अब मैं भाड़ुत के ऊपर आ जाता हूँ। बैचलर्स भाड़े पे घर लेते हैं। वेदर मेल बैचलर्स और female bachelors they are both bachelors bachelors मतलब सिंगल पीपल जो जिनकी शादी नहीं हुई है। सिंगल लोग वो घर लेते हैं। कुछ लोग एक्टर्स या मॉडल्स होते हैं या स्ट्रगलर्स होते हैं या एस्पायरिंग मॉडल्स होते हैं, बनना चाहते हैं मॉडल्स या एक्टर्स या कुछ भी हो, स्टूडेंट्स भी होते हैं। अगर उन्होंने भाड़े से घर ले लिया है, फिर उस घर में उनको क्या करना है, पार्टी मनाना है, संभोग करना है, जो करना हो, it is none of your damn business. सिवाय के अगर बहुत ज़्यादा आवाज़ आए, यानी पुलिस टाइप का मामला हो जाए, वो टाइप की आवाज़ आता है, धमाधम आवाज़ आता है, पार्टी, लाउड म्यूज़िक, लाउड मतलब स्पीकर्स से ऐसा म्यूज़िक जो कि एक थ्रेशोल्ड पार कर जाता है, उतना अगर आता हो तो आप मतलब जिन लोगों को डिस्टर्ब हो रहा है वो पुलिस को इन्फॉर्म कर सकते हैं, लेकिन मैनेजिंग कमेटी, सोसाइटी के मैनेजिंग कमेटी का राइट नहीं है, अथॉरिटी नहीं है, जुरिस्डिक्शन नहीं है कि वो उस चीज़ को लेके पुलिस तक भी जाए या किसी भी अथॉरिटी के पास जाए। अगर बात क्लियर नहीं है तो और मैं यानी एकदम क्लियर कह देता हूँ। मान के चलो कि जिस इंसान ने वो घर लिया है वो प्रोस्टिट्यूट है, मान के चलते हैं, यानी कि कॉल गर्ल है, आप जो भी बोल सकते हो वो सारी चीज़ें है वो। अगर उसने घर भाड़े पे लिया है, अगर लैंडलॉर्ड ने उसे घर देना उचित समझा है और अगर वो उस घर को अपने तरीके से यूज़ करती है, पुलिस उस पर एक्शन ले सकती है। For whatever is illegal under the law, कानून उस पर एक्शन ले सकता है on the basis of what is illegal. एक प्रोस्टिट्यूट का पेशा करना जिस जिस हद तक इलीगल है उस हद तक पुलिस का राइट बनता है, लेकिन न पुलिस का राइट, न न मैनेजिंग कमेटी का राइट बनता है और न नेबर्स का राइट बनता है। और मैं इस स्पष्टीकरण के साथ मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि एक बैचलर एक घर लेता है, अपनी गर्लफ्रेंड्स को लेके आता है, लेट तक बैठते हैं, ग्यारह बारह बारह एक बजे तक बैठ के हँसी मज़ाक कर रहे हैं, ताश खेल रहे हैं, जो भी कर रहे हों, शराब पी रहे हों साथ में।
सोसाइटी वाले दरवाजे पे खटखट करते हैं, दरवाजा खोलते हैं, झांक कर देखते हैं अंदर कौन है। अगर एक आदमी या अनेक लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, बाहर बैठे हुए हैं, तो उन पर चिल्लाते हैं, उनको बेइज्जत करते हैं और कहते हैं हमारा सोसाइटी बहुत अच्छी जगह है, this is a very civilized society, you have no right to be here. गलत कर रहे हैं। और मैं ये सारे टेनेंट्स, ये सारे लड़कियां और लड़कों से कह रहा हूं, अगर आप टेनेंट हो और आपका ये एक्सपीरियंस हुआ, उसको रिकॉर्ड करो, वीडियो निकालो, रिकॉर्ड करो, ओके। आप पुलिस स्टेशन में जा सकते हो। अगर उन्होंने घर में घुसने की हिम्मत की, एक कदम अगर अंदर रखा, बहुत सीरियस केस हो सकता है हाउस ट्रेसपास का, बहुत सीरियस है। अगर रात को उन्होंने आपको थ्रेटन किया, आपके ऊपर दबाव डाला किसी भी तरह से कि आप घर में इस तरह से नहीं रह सकते हो, आपको हमारे कहने के हिसाब से रहना पड़ेगा, आप घर में मीट मच्छी नहीं खा सकते हो, आपके घर से बदबू आती है मीट मच्छी की, कुछ भी कुछ भी अगर उन्होंने आपके तरी, तौर तरीकों पर ऐतराज जताया, बिलीव मी, बहुत अच्छा, बहुत तगड़ा पुलिस केस बन सकता है और बनना चाहिए।